हाय फ्रेंड, आज हम लोग एक नया वीडियो लेकर आए हैं। ये वीडियो में आज हम देखेंगे Refrigerator या फ्रिज जो होता है उस पर जब कंडेंसर ख़राब हो जाता है उस उसको किस तरह रिपेयरिंग किया जाता है वो आज हम देखेंगे। रिपेयरिंग करना होता है मतलब उसको चेंज करेंगे। जैसे ये वाला कंडेंसर लगाएंगे क्योंकि पुराना वाला जो कंडेंसर है ये बहुत ही ख़राब हो गया, दो तीन जगह लीकेज हो गया है, तो उसको चेंज करेंगे और गैस चेंज करेंगे। गैस चेंज करने के टाइम मशीन को Vacuum करना पड़ता है, तो Vacuum करने के लिए आज हम vacuum pump यूज़ नहीं करेंगे, Self Vacuum करेंगे। तो Self Vacuum भी किस तरह करते हैं वो आज हम देखेंगे। मतलब Self Vacuum करेंगे, गैस चेंज करेंगे और condenser change करेंगे, ये तीनों चीज़ इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। मैं हूँ जाहिर, आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल Technical Hulchal. तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वाला वीडियो। यहाँ पे देखिए कंडेंसर का जो लेफ़्ट साइड है, यहाँ पे जो पाइप है दो तीन जगह मतलब लीकेज हो गया, मतलब बहुत ही ख़राब हो गया जंग लगने के वजह से। तो इसके लिए हम लोग इसको रिपेयरिंग नहीं करेंगे, इसको पूरा चेंज करेंगे। तो चेंज करने का तरीका क्या है वो आज हम देखेंगे। सबसे पहले इसका जो डिस्चार्ज लाइन है इसको ओपन कर लेंगे क्योंकि सिस्टम में अभी गैस नहीं है। तो जो सोल्डरिंग है, सोल्डरिंग के वजह से इसको सोल्डरिंग के माध्यम से इसको खोलेंगे क्योंकि वहाँ पे लोहे का पाइप है तो ज्वाइन करना मुश्किल होगा। तो इसका जो सोल्डरिंग है ओपन कर दिया हूँ, स्टैंडर्ड पहले से ही काट दिया था। अभी नया इसी जगह पे हम लोग नया कंडेंसर इसको लगाएंगे। नया कंडेंसर बिठाने के बाद यहाँ पे चारों जो लॉक होता है उसको राइट साइड पे घुमा देंगे तो ये कंडेंसर फिक्स हो जाएगा। और कंडेंसर का जो पाइप है नीचे मतलब मशीन कंप्रेसर के साथ कनेक्ट होगा, उसी हिसाब से इसको एडजस्ट करना पड़ेगा, नहीं तो पाइप छोटा पड़ जाएगा तो वो ज्वाइन करना मुश्किल होगा। पाइप थोड़ा बड़ा रखा हूँ कि इसको बैंड कर देंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसको डिस्चार्ज लाइन को वेल्डिंग करेंगे। डिस्चार्ज लाइन वेल्डिंग करने से पहले इसका जो कंडेंसर का जो पाइप है इसको बराबर साफ़ करना पड़ेगा, क्योंकि साफ़ नहीं होगा तो ये लोहे है और कंप्रेसर के साथ जो पाइप लगा है एक कॉपर है, तो दोनों में ज्वाइन करना बहुत ही मुश्किल होगा। और यहाँ पे पाइप को ऊपर कर दिया हूँ क्योंकि पानी का जो ट्रे है ये लगाना आसान होगा। तो पहले डिस्चार्ज लाइन वेल्डिंग करेंगे, उसके बाद इसका स्टैनर वेल्डिंग करेंगे। तो हम लोग डिस्चार्ज लाइन वेल्डिंग कर लिया हूँ। तो देर तक वेल्डिंग करना पड़ा, इसके लिए यहाँ पे जो कलर है थोड़ा जल गया है, इसको साफ सफाई कर देंगे। तो डिस्चार्ज लाइन के बाद हम लोग स्टेनर वेल्डिंग करेंगे। स्टेनर वेल्डिंग करने से पहले सबसे पहले काम होता है जो कंडेंसर का जो लोहे का साइड है उसको बराबर साफ़ करना। उसके बाद सबसे पहले कैपिलरी साइड वेल्डिंग करेंगे, क्योंकि हीट के वजह से जो प्रेशर बनता है उसकी वजह से लीकेज नहीं होगा। उसके बाद इसका जो कंडेंसर का जो इनपुट आउटपुट है उसके साथ ये ज्वाइन कर दिया हूँ और उसके साथ एक छोटा थ्री सिक्सटीन पाइप ज्वाइन कर रहा हूँ। इसको अभी ओपन रखेंगे, क्यों ओपन रखेंगे वो आगे जाके बात करते हैं। हम हम लोगों का डिस्चार्ज लाइन ज्वाइन हो गया है और जो कंडेंसर का जो आउटपुट है वो भी कनेक्शन हो गया है।
मशीन में पहले गैस चार्ज हुआ था तो चार्जिंग लाइन लगा हुआ है, तो चार्जिंग लगाने का ज़रूरत नहीं है। और सक्शन लाइन भी खोल के फ्लश कर सकते हो, लेकिन ये मशीन में चालू करके देखा था तो कूलिंग कॉइल में इतना ऑयल या कचरा नहीं है, तो इसी हिसाब से सक्शन लाइन ओपन नहीं किया हूँ। तो अभी हम लोग मशीन को चालू कर दिया हूँ। तो देखो मशीन चल रहा है seven point zero point seven ampere ले रहा है, सॉरी मतलब पॉइंट सेवन एम्पेयर ले रहा है। यहाँ पे स्टेनर के पास जो थ्री सिक्सटीन पाइप लगा हूँ वहाँ से प्रेशर आउटपुट हो रहा है। और अब जो सक्शन चार्जिंग लाइन जो पिन है वो पिन को आपको देख लेना पड़ेगा, वहाँ पे प्रेशर सही तरह से खींच रहा है कि नहीं। ये थोड़ा देर चलने देंगे तो प्रेशर सही तरह से निकल रहा है कि नहीं वो देखने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके साथ चार्जिंग लाइन और गेज अटैच कर देंगे। इससे फ़ायदा क्या होगा, आपका चार्जिंग लाइन और गेज और गैस के साथ जो चार्जिंग लाइन है दोनों चार्जिंग लाइन Vacuum हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे मीटर में दिखा रहा है कि सिस्टम Vacuum हो गया है, लेकिन इसको और थोड़ा चलने देंगे और प्रेशर अभी भी निकल रहा है कि नहीं वो भी चेक करेंगे। लेकिन मीटर पे बता रहा है कि Vacuum हो गया है, लेकिन देर तक चलाएंगे तो सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि Vacuum पंप से तो सबसे अच्छा होता है, लेकिन कभी-कभी ज़रूरत पड़ता है कि मतलब प्रॉब्लम होता है तो Self Vacuum करना पड़ता है। तो इस हिसाब से तो जैसे यहाँ पे देखो प्रेशर बाहर आ रहा है अभी भी, अभी इसको साबुन फेना दे के भी आप चेक कर सकते हैं। तो थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा साबुन फेना लेके वहाँ पे पकड़ के रखेंगे तो वहाँ पे वो बाबुल्स होगा, मतलब अभी भी प्रेशर निकल रहा है। तो इसको और थोड़ा वेट करेंगे, फिर हम लोग इसको मतलब सोल्डरिंग कर देंगे। सोल्डरिंग करने का तरीका है, जब मशीन चालू है, मशीन चालू में करना पड़ेगा। मशीन देखो अभी चालू है, चालू में इसको सोल्डरिंग करेंगे, क्योंकि प्रेशर निकलने के जब निकलता है वहाँ पे बंद कर देंगे तो Vacuum हो गया अंदर, तो हवा वहाँ से अंदर चला जाएगा। तो चालू में इसको जल्दी जल्दी मतलब वेल्डिंग कर देंगे, जितना जल्दी होगा उतना अच्छा है। तो ये सिस्टम वेल्डिंग करने के बाद पूरा सिस्टम आपका ब्लॉक हो जाएगा। चार्जिंग लाइन भी लगा हुआ है, गैस का टैंकी भी लगा हुआ है। अब अब गैस दे सकते हो इस पर, लेकिन चालू में भी दे सकते हो, बंद में भी दे सकते हो। हम लोग इस पर चालू भी देंगे क्योंकि मशीन चालू है, बंद करके चालू करेंगे तो टाइम लग जाएगा और मशीन हीट है तो उसके लिए तो हम लोग गैस दे दिया हूँ। अभी अभी बंद कर देता हूँ इसको थोड़ा, नहीं Vacuum पे आ रहा है, Vacuum पे नहीं आना चाहिए इसको। इसको थोड़ा अभी जैसे हालत पे ऐसे हालत पे छोड़ के इसका जो जितना भी ज्वाइन किया हूँ वो ज्वाइन को एक बार लीक चेक कर लेंगे, क्योंकि बाद में लीकेज का प्रॉब्लम होगा तो इशू आ जाएगा। तो कंडेंसर थोड़ा बहुत हीट हो रहा है अभी, इसको और थोड़ा गैस देंगे, लेकिन पहले लीक चेक कर लेंगे उसके बाद ही गैस देंगे, क्योंकि लीकेज होगा तो मतलब काम डबल हो जाएगा। तो साउंड फेना से हम लोग जितना ज्वाइन किया था, जैसे कैपिलरी ज्वाइन किया हूँ, स्टेनर के मतलब इनपुट आउटपुट दोनों साइड और डिस्चार्ज लाइन, ये तीनों मतलब जितना ज्वाइन किया हूँ उतना चेक कर लेंगे। यहाँ पे बाबुल्स जैसे दिख रहा है, नहीं ये साबुन फेना की वजह से बाबुल्स आ रहा है, लीकेज नहीं है। तो चलिए हम लोग अभी और थोड़ा इस पर गैस ऐड करेंगे।
और थोड़ा गैस ऐड करके इसका मतलब चलने देंगे। जैसे और थोड़ा गैस ऐड कर दिया हूँ, गैस थोड़ा ज़्यादा हो गया है। थोड़ा देर चलने देते हैं, फिर देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कितना है। जैसे एक सौ चौंतीस का जो गैस है वो पंद्रह से दस से पंद्रह के अंदर रखना चाहिए। अभी कंडेंसर का जो हीट है वो भी सही है और स्टेनर भी थोड़ा बहुत हीट होना चाहिए। मतलब आपका जो गैस का जो सर्कुलेशन वो सही होगा तो मतलब सही रहेगा। जैसे कूलिंग कॉइल पे देखो अभी जैसे खुला है तो ये सूखा जैसा है, मतलब पानी पानी नहीं होना चाहिए, सूखा ठंडा होना चाहिए, तो आपका जो कूलिंग है वो परफेक्ट है। मतलब इस तरह आप काम करेंगे तो आपका जो फ्रिज या बोलो या Refrigerator बोलो जो भी हो तो उसका कूलिंग का सिस्टम सही रहेगा और काम भी आसानी होगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना इस टाइप नॉलेजफुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।